pyar ko pyar hi rahne do। उसने पहली बार अपने प्यार को शब्दों का जामा पहनाया। मैं निःशब्द होकर उसकी बातें सुनती रही। उसने मुंबई में मेरे साथ रहते हुए क्या क्या अनुभव किया, सब बताया। फिर मैंने भी उसके प्रति अपनी चाहत का इजहार किया। समय के अंतराल में अल्हड़ प्रेम की नदी ने परिपक्व दोस्ती के समुद्र का रूप ले लिया, जिसमें ठहराव था, गहराई थी। इसका पूरा श्रेय श्याम को जाता है, जिसने मेरे पूरे अस्तित्व को ही अपने में समेट लिया था। रात को नींद नहीं आ रही थी। बेचैनी में करवटें बदल कर थक गई तो उठकर लैपटॉप खोलकर बैठ गई। अचानक मेरी दृष्टि मैसेज रिक्वेस्ट पर चली गई। किस अनजान का है, देखने के लिए मैंने क्लिक किया। लिखा था, यदि मैं गलत नहीं हूँ तो आप पाखी त्रिपाठी हैं ना? आपकी प्रोफाइल फोटो देखकर कुछ कुछ चेहरा पहचान में आ रहा है। वही जो चालीस साल पहले मुंबई में रहती थी। आपकी बहन का नाम गीता था और भाई का नाम गौतम। मैं श्याम गुप्ता हूँ, आपके पिताजी के मित्र का बेटा। यदि आपको याद हो तो मैं एक बार अपने माता पिता के साथ आपके घर आया था और हम साथ साथ मुंबई में घूमने गए थे। मेरी प्रार्थना है कि यदि आप मुझे पहचान गई हैं तो जवाब अवश्य दीजिएगा। अरे, ये तो श्याम है। मेरी हल्की सी चीख निकल गई, दिल की धड़कनें तेज हो गईं। अकारण ऐसा लगा जैसे मैं चोरी करते पकड़ी गई हूँ। देखा पति गहरी नींद में सो रहे थे। मेरे नाम के साथ मेरा सरनेम विवाह के बाद बदलकर मिश्रा लिखा था। उसके बाद भी वह मुझे पहचान गया था। उसके नाम पर मेरी दृष्टि जम सी गई। जवाब देने के लिए जैसे ही एक्सेप्ट पर क्लिक करने लगी, मन के अंदर से आवाज आई, सोचो पहले क्या ठीक रहेगा। उसका नाम देखकर तो तुम्हें इतना अपराध बोध हो रहा है, उससे संपर्क रखने के बाद क्या होगा? तुम्हारी सुखी गृहस्थी है, वह भी शायद इसी स्थिति से गुजर रहा होगा। कोई फायदा नहीं है दोबारा अतीत की गहराइयों में गोते लगाने से। विवाह के बाद ये रिश्ता, मानसिक उलझन को क्यों न्योता देना। मैं थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ गई। आरंभ से ही मैं दिल और दिमाग के मामले में बहुत संतुलित रही हूँ। मैंने अपनी उंगली क्लिक पर से हटा ली, लैपटॉप बंद किया और बिस्तर पर आकर लेट गई। तुम्हें इतना लंबा चौड़ा परिचय देने की आवश्यकता क्यों पड़ गई श्याम? समय की मोटी चादर के ऊपर धूल की इतनी परतें जम जाने के बाद भी तुम्हारा नाम ही काफ़ी है मुझे तुम्हारी याद दिलाने के लिए। इसका मतलब तो ये हुआ कि तुम्हें मेरे प्यार पर कभी विश्वास ही नहीं रहा है। तो क्या ये टेलीपैथी थी जो रात को दो बजे उठकर मैं अकारण ही लैपटॉप खोलकर बैठ गई? मैं मन ही मन बुदबुदाई। शायद पहले तो नींद आ भी जाती, लेकिन अब तो उसके स्थान पर खुली आंखों के सामने चालीस साल पहले के दृश्य एक एक करके घने बादलों में बिजली की तरह चमकने लगे। दशमलव एक सात साल की रही होंगी मैं, तब मेरे पिताजी के एक मित्र भोपाल से अपने परिवार सहित मुंबई में हमारे घर अपने बेटे श्याम का इंजीनियरिंग में एडमिशन कराने आए थे।
उनके तीन बच्चों में दो बेटियां और थीं। जब तक हॉस्टल में जगह नहीं मिली, वह हमारे घर में ही रहा। उसके बाद भी जिस दिन भी छुट्टी होती थी, वह हमारे घर आ जाता था। वह पहली बार मुंबई आया था, इसलिए मैं, मेरी छोटी बहन और भाई रोज ही कहीं ना कहीं उसे घुमाने ले जाते थे। हम सब का साथ उसे बहुत अच्छा लगता, हमें भी उसके आने से घूमने का बहाना मिल जाता था। श्याम बहुत कम बोलता था, लेकिन कभी कभी खामोशी भी जुबां से अधिक बोल देती है। उसने कब मुझे अपनी आंखों से ही मूक प्रेम निवेदन कर दिया, पता भी नहीं चला और मैंने भी मौन स्वीकृति देने में देर नहीं की, क्योंकि उसका कम बोलना ही मुझे उसकी ओर बहुत आकर्षित करता था।